Hello and welcome friends, मैं हूं आकाश और आप देख रहे हो Learnex, सीखते हो English through Hindi. Welcome to one more English lesson. अगर ऐसे हुआ तो ये होगा, या अगर वैसे हुआ तो वो होगा। हम Hindi में अक्सर कहते हैं, राइट? पर इसे English में कैसे कहेंगे? इसी चीज को English में कहने के लिए हम यूज करते हैं conditional sentences. Conditional sentences क्या है? जब भी आपको एक पॉसिबल सिचुएशन बतानी है, यानी कि अगर कोई चीज हुई तो ये होगा, ऐसी सिचुएशन को अगर आपको डिस्क्राइब करना है तब हम conditional sentences का यूज करते हैं। और conditional sentences आपकी English को बेसिक से एडवांस्ड लेवल तक ले जाते हैं। अगर आप एक IELTS का speaking test दे रहे हैं या रिटन टेस्ट दे रहे हैं, वहां पर conditional sentences बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आपने आपकी स्पीकिंग में, IELTS की speaking test में या IELTS की रिटन टेस्ट में एक या दो conditional सेंटेंस भी अगर यूज किए तो मैं ये डेफिनेटली कह सकता हूं कि आपके सात या साढ़े सात बैंड कंफर्म है। English में चार अलग-अलग टाइप के conditional sentences है, zero conditional, first conditional, second conditional और third conditional. और उसके अलावा mixed conditional, यानी कि इन सारे conditionals को मिलाकर हम sentences बनाते हैं। हम हर एक conditional sentences को अलग-अलग सीखेंगे और यही मेरी आपको एडवाइस है, क्योंकि अदरवाइज ये काफी कंफ्यूजिंग है, ये कंफ्यूज कर देते हैं। तो इस लेसन में हम सीखेंगे zero conditional sentences और आने वाले लेसन्स में हम बाकी के conditional sentences को सीखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेसन की। तो जैसे कि मैंने बताया कि इस लेसन में हम सीखेंगे zero conditional sentences. ये सेंटेंस पढ़िए, if I am tired I go to bed early. अगर मैं थक जाता हूं मैं जल्दी सो जाता हूं। इस सेंटेंस के दो पार्ट है। सबसे पहला है अगर मैं थक जाता हूं तो क्या होता है, मैं जल्दी सो जाता हूं। तो ये जो सेकंड पार्ट है ये फर्स्ट पार्ट पर डिपेंड करता है, इस फर्स्ट पार्ट पर डिपेंड करता है और इसीलिए इन्हें कहते हैं conditional sentences. मतलब कोई कंडीशन अगर हुई तो ही ये होगा, राइट? सो अगर मैं थक जाता हूं तो मैं जल्दी सो जाता हूं। क्लियर? सेकेंड सेंटेंस है if you heat water to 100 degree Celsius it boils. Again दो पार्ट है, ये फर्स्ट पार्ट है। अगर आप पानी को 100 डिग्री तक ले जाओगे तो क्या होगा, वो उबलेगा। तो फर्स्ट कंडीशन क्या है, 100 डिग्री। सेकंड क्या है, उबलेगा, तो ही ये होगा। तो first conditional sentences हम यूज कहां करते हैं?
जब भी हमें यह कहना हो कि आप जनरली क्या करते हो, मतलब अगर कोई सिचुएशन हुई तो आप जनरली क्या करोगे, ये बताने के लिए काम आता है, या फिर आपकी जनरल हैबिट। जैसे इस सेंटेंस में, फर्स्ट सेंटेंस में अगर आप देखो, अगर मैं थक जाता हूं तो मैं जल्दी सो जाता हूं, यानी कि अगर ऐसा हुआ तो मैं ये करता हूं, ये आपकी हैबिट है। और सेकंड सिचुएशन जब आप यूज करोगे conditional sentences, तब जब आपको एक फैक्ट बताना हो या कोई एक परमानेंट ट्रुथ है, जैसे if, if you heat water to 100 degree Celsius it boils, क्या ये झूठ है? ये झूठ नहीं है, ये एक फैक्ट है, साइंटिफिक फैक्ट है। तभी भी हम conditional sentences का यूज करते हैं। तो हमने क्या सीखा कि zero conditional sentences हम यूज करते हैं जनरल हैबिट्स के लिए, हमारी आदतों के बारे में बात करने के लिए, या फिर कोई परमानेंट ट्रुथ या फैक्ट्स ये बताने के लिए। इस कॉन्सेप्ट को अपने दिमाग में क्लियर कर लो और बिठा लो। Zero conditional, general habits, permanent truths और facts. I hope this is clear. चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर देखते हैं कि हम sentences, zero conditional sentences में कैसे बनाते हैं। सबसे पहले आता है इफ, और if in sentences में बहुत जरूरी होता है क्योंकि ये कंडीशन की बात करता है। उसके बाद आपका सेंटेंस आएगा प्रेजेंट सिंपल टेंस में। उसके बाद ये कॉमा बहुत जरूरी है। हम कॉमा हटाकर भी sentences बना सकते हैं, पर हम वो आगे देखेंगे। और उसके आगे का जो सेंटेंस आएगा वो भी प्रेजेंट सिंपल में आएगा। जैसे for example, if you put food in the freezer it freezes. दो पार्ट है, अगर आपने खाना फ्रीजर में रख दिया तो क्या होगा, वो जम जाएगा, it freezes. अगर आप देखो, if you put food in the freezer present simple में है, it freezes ये भी प्रेजेंट सिंपल में है। I hope ये स्ट्रक्चर आपके समझ में आया है। चलिए कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं। If you play games the phone's battery drains faster. Again there are two parts. If you play games, अगर आपने गेम खेले तो क्या होगा, फोन की बैटरी बहुत जल्दी बैठ जाती है, राइट। ये कॉमा बहुत जरूरी है अगर आप सेंटेंस को इफ से शुरू करोगे। I hope that is clear. Sentence, जैसे मैंने बताया था कि आप सेंटेंस में जो इफ है उसको आप बीच में भी ले आ सकते हो। ये इसका लिखने का अलग तरीका है, क्योंकि देखिए English is a language of variety, और जब भी आप sentences को एक वैरायटी के साथ यूज करते हैं तो इंग्लिश काफी फ्लुएंट साउंड करती है। तो सबसे पहले क्या आएगा, प्रेजेंट सिंपल आएगा, इफ आएगा और फिर प्रेजेंट सिंपल आएगा। इसमें कॉमा नहीं आएगा, if centre में आएगा। कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। Food freezes if you put it into the freezer. Same sentence है, यही सेंटेंस है, पर इस सेंटेंस को मैंने अलग तरीके से लिखा है। Food freezes if you put it in the freezer, मतलब वही है, सिर्फ सेंटेंस को लिखने का तरीका अलग है।
The phone battery drains faster if if you play video games. Again जो सेकंड सेंटेंस है वही सेंटेंस है, ये मतलब भी वही है, बट लिखने का तरीका अलग है। I hope you got it. तो आप दो स्ट्रक्चर्स की मदद से zero conditional sentences बना सकते हो, इफ को शुरुआत में लगा के या फिर इफ को सेंटर में लगा के। डिफरेंस ये है कि सेकंड स्ट्रक्चर में कॉमा नहीं आएगा। चलिए जल्दी से कुछ एग्जाम्पल sentences देखते हैं। If I have a lot of work I stay in the office until late. अगर मुझे ज्यादा काम होता है तो मैं क्या करता हूं, मैं ऑफिस में देर तक रुकता हूं, राइट। दो पार्ट है sentences के, सेंटेंस इफ से शुरू हुआ है इसलिए यहां पर कॉमा लगा हुआ है। अब इसी सेंटेंस को दूसरी तरीके से कैसे लिख सकते हैं? I stay in the office until late if I have a lot of work, मतलब वही है। If I have time comma I go to the gym. दो सेंटेंस के पार्ट्स है। अगर मेरे पास टाइम होता है तो मैं जिम चला जाता हूं। अब आपकी बारी है, आप इस सेंटेंस को इफ को सेंटर में रखकर लिखिए, मतलब दूसरे तरीके से लिखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि काफी सारे sentences आएंगे। आपका काम है कि आप उन सारे sentences को अलग तरीके से लिखकर मुझे कमेंट्स में बताइए। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। Teachers get angry if the students don't do their homework. यहां पर if centre में आया है, टीचर काफी गुस्सा हो जाते हैं अगर स्टूडेंट्स अपना होमवर्क नहीं करते हैं। If it gets too hot I switch on the AC. तो आपकी बारी है, जैसे मैंने बताया, ये तीनों sentences को आप अलग तरीके से लिखने की कोशिश कीजिए और कमेंट्स में लिखकर मुझे बताइए। चलिए देखते हैं कुछ और examples. You put on weight if you eat too much. अगर आपने ज्यादा खा लिया तो क्या होगा, आप वेट पुट ऑन करोगे। If I get a headache I take a pain killer. अगर मुझे ज्यादा सिर में दर्द होता है तो मैं क्या करता हूं, मैं एक पेन किलर ले लेता हूं, क्रोसिन ले लेता हूं या डिस्प्रिन ले लेता हूं। If you don't water a plant it dies. ये क्या है, एक फैक्ट है। अगर आप किसी पौधे को पानी नहीं डालोगे तो क्या होगा, वो मर जाएगा, it dies. You should practice English regularly if you want to get fluent. ये भी एक फैक्ट है। अगर आप English रेगुलरली प्रैक्टिस करोगे तो आप बहुत जल्दी फ्लुएंट हो जाओगे। आपको इन चारों sentences को अलग तरीके से लिखकर मुझे कमेंट्स में बताना है। और हम बढ़ते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट की तरफ। हम conditional sentences में, zero conditional sentences में इफ को भी रिप्लेस कर सकते हैं। और इफ की जगह क्या लगेगा, इफ की जगह लगेगा व्हेन, यानी if completely हट जाएगा। एक्चुअली when वही काम करता है इफ का। जैसे for example, if I have a lot of work I stay in the office until late. ये हमने तीनों sentences पहले देख चुके हैं। अब इन सारे sentences में हम व्हेन लगाएंगे। जैसे for example, when I have a lot of work I stay in the office late, मतलब वही है।
When I have time I go to the gym. When it gets too hot I switch on the AC. जब बहुत ज्यादा गर्मी बढ़ जाती है तो मैं एसी ऑन कर देता हूं। तो देखिए आप इंग्लिश में कितनी वैरायटी के साथ सेंटेंसेस आप बना सकते हो। इफ की जगह आप व्हेन लगा सकते हो। और अब बढ़ते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात की तरफ। हम zero conditional sentences को पास्ट एक्शंस यानी पास्ट में हुई घटनाओं के बारे में या फिर फ्यूचर में क्या होगा ये बताने के लिए, फ्यूचर इवेंट्स को इंडिपेंडेंटली बताने के लिए यूज नहीं करते, राइट? क्या होगा, ये हुआ तो क्या होगा ये बताने के लिए ही हम zero conditional sentences का यूज करते हैं। I hope that's clear. तो जैसे कि मैंने बताया कि आज हम सीखेंगे First conditional sentences के बारे में। यहां पर एक सेंटेंस है, if I miss the bus I will take the next one. अगर मैंने इस बस को, आने वाली बस को मिस कर दिया तो मैं क्या करूंगा, मैं दूसरी बस लूंगा। यानी कि अगर ये हुआ तो ये होगा। अगर आप देखो zero conditionals की तरह ये सेंटेंस भी दो पार्ट में डिवाइडेड है। फर्स्ट पार्ट कहता है कि if I miss the bus I will take the next one, जो सेकंड पार्ट है। यानी कि अगर पहला पार्ट पचास टका भी हुआ, इमेजिनरी है, ये हुआ नहीं है, ये इमेजिनरी है, अगर ऐसा हुआ तो सेकंड का पार्ट, सेकंड पार्ट जो है वो हंड्रेड परसेंट होगा। तो हम First conditional sentences कहां यूज करते हैं, ये बताने के लिए something will happen in the future demanding on the situation now. यानी कि अगर आज अभी ऐसा हुआ तो फ्यूचर में ये हंड्रेड परसेंट होगा, ये बताने के लिए हम First conditional sentences का यूज करते हैं। To talk about a realistic possibility, जैसे हमने देखा कि हंड्रेड परसेंट चांस यानी कि सेकंड पार्ट हंड्रेड परसेंट होगा, रियलिस्टिकली होगा, तभी हम First conditional sentences का यूज करते हैं। And only if the first part happens the second will happen. तो इन तीन कंडीशंस, ये तीन कंडीशंस जब सेटिस्फाई होती है तब हम First conditional sentences का यूज करते हैं। हम zero conditional sentences जैसे पहले लेसन में देखा कब यूज करते हैं, कोई भी एक जनरल ट्रूथ या फैक्ट बताना हो या हमारी हैबिट्स बताना हो तब हम यूज करते हैं। पर यहां पर हम एक रियलिस्टिक पॉसिबिलिटी को बताने के लिए First conditional sentences use करते हैं। चलिए समझते हैं कि हम zero conditional sentences बनाते कैसे, इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या है। सबसे पहले लगता है आपका इफ, इफ के बाद आपका जो सेंटेंस आएगा वो प्रेजेंट सिंपल में आएगा, उसके बाद यहां पर आएगा विल या विल नॉट, यानी कि कोई चीज होगी या नहीं होगी ये बताने के लिए काम आता है। और उसके बाद जो वर्ब आएगा वो हमेशा बेस फॉर्म में आएगा। एग्जाम्पल्स देखिए, If I pass the driving test I will celebrate. मैं ड्राइविंग टेस्ट देने जा रहा हूं, अगर ये ड्राइविंग टेस्ट मैंने पास कर लिया तो मैं क्या करूंगा? मैं सेलिब्रेट करूंगा, खुशियां मनाऊंगा, राइट। सेंटेंसेस के दो पार्ट है। सबसे पहला पार्ट क्या है? अगर मैंने ड्राइविंग टेस्ट पास किया, पचास टका चांस है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, पर अगर हुआ तो मैं क्या करूंगा? I will celebrate. ये हंड्रेड परसेंट होगा, सेलिब्रेशन हंड्रेड परसेंट होगा। I hope that is clear. इसे लिखने का अलग तरीका भी है। I will celebrate if I pass the driving test. यहां पर हमने क्या किया है, हमने इफ को सेंटर में डाला है, राइट, और यहां पर कॉमा नहीं आएगा इस सेंटेंस पे। I will celebrate if I pass the driving test. ये हमने zero conditional sentences में भी देखा है कि हम इसे अलग तरीके से भी लिख सकते हैं, तो इसलिए मैं कहता हूं कि वो लेसन देखना भी बहुत जरूरी है। सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं। I will get a better job if I complete my degree. मुझे अच्छी जॉब मिलेगी अगर मैंने अपनी डिग्री को कंप्लीट कर लिया। यहां पर भी सेंटेंस दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। I will get a better job if I complete, उसके ऊपर डिपेंड करता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, if you don't tell her the truth, first part, she won't trust you. अगर तुमने उसे सच नहीं कहा तो वो तुम्हारा विश्वास नहीं करेगी। यानी कि सच्चाई बतानी है या नहीं बतानी है तुम्हारे ऊपर है, पर अगर नहीं बताई तो वो तुम्हारा विश्वास नहीं करेगी। She will not trust you. ये हंड्रेड परसेंट होगा और ये यहां पर हमने will not use किया है। I hope that is clear. हम first conditional sentences में विल को मॉडल वर्ब्स के साथ भी रिप्लेस कर सकते हैं। मॉडल वर्ब्स जैसे can, must, should, could, right, इसके साथ भी हम विल को रिप्लेस कर सकते हैं। ये शायद आपकी स्कूल में आपकी ग्रामर टीचर ने आपने नहीं, आपको नहीं बताया होगा, बट जैसे मैं कहता हूं ना कि English is a language of variety, आपको अलग-अलग तरीके से सेंटेंसेस फॉर्म करने आने चाहिए। चलिए एग्जाम्पल्स देखते हैं। If you practice English frequently you could get fluent. अभी यहां पे मैंने विल की जगह कुड लगाया है। अगर तुमने रेगुलरली इंग्लिश की प्रैक्टिस की तो तुम डेफिनेटली फ्लुएंट हो जाओगे। If we don't submit our application today they could deny the insurance claim. अगर हमने इस एप्लीकेशन फॉर्म को टाइम पर सबमिट नहीं किया तो हमारा इंश्योरेंस का जो क्लेम है उसे खारिज किया जाएगा या डिनाई किया जाएगा, राइट। यहां पर भी मैंने could use किया है। I can always help you if you don't understand something. Again हमने कैन यूज किया है यहाँ पे। I can help you, I can always help you if you don't understand something. यहां पे हम कुड भी यूज कर सकते हैं कैन की जगह पर, राइट।
You must call me if you are late. अगर तुम लेट होने वाले हो तो मुझे कॉल करना जरूरी है, मस्ट है, right. You will call me if you are late, ये भी कह सकते हैं, पर यहां पे हमने मस्ट यूज किया है एक स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन दिखाने के लिए कि तुम्हें ये करना होगा, ये बताने के लिए। अगर तुम लेट हुए, ये कंडीशन है, अगर ऐसा हुआ तो 100% तुम्हें कॉल करना होगा। तो देखा आपने, हमने अलग-अलग सिचुएशंस में मॉडल वर्ब्स की मदद से कैसे conditional sentences बनाए हैं। चलिए कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं। If she does well in the interview, she should get the job. She should get the job. एक स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी बताता है शुड, राइट? विल, विल बताता है she will get the job, but should जब हम यूज करते हैं एक स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी बताता है कि अगर उसने इंटरव्यू में अच्छा किया तो उसे जॉब जरूर मिलेगी। If you are hungry you could eat something from the fridge. Again could यहां पर एक मॉडल वर्ब है। We shouldn't miss the plane if we hurry. अगर हमने जल्दी की तो हम प्लेन मिस नहीं करेंगे। शुडंट यहां पर शुड नॉट को यूज किया गया है। Our manager could be really pleased if we get the contract. अभी अगर, अगर हमें कॉन्ट्रैक्ट मिला तो हमारा मैनेजर बहुत खुश होगा। तो ये जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ विल के साथ sentences बनाएं, आप मॉडल वर्ब्स यूज कीजिए, इससे आपके sentences में वैरायटी आएगी और आपके sentences काफी एडवांस साउंड करेंगे। चलिए अभी आपके लिए एक टास्क है, आपको क्या करना है, आपको तीन sentences बनाने हैं, conditional sentences, first conditional sentences, और आपको यूज क्या करना है, विल, कुड और वुड। इन तीनों वर्ड्स को यूज करके आपको conditional sentences बनाना, मुझे कमेंट्स में लिखकर बताना है ताकि मुझे भी पता चले आपने ये लेसन कितना अच्छे से समझा है। तो दोस्तों ये था lesson on first conditional sentences. हम कहाँ यूज करते हैं first conditional sentences? जब भी हमें एक रियलिस्टिक पॉसिबिलिटी बतानी हो, यानी कि अगर फर्स्ट पार्ट 50% भी हुआ तो सेकंड पार्ट 100% होगा, एक रियलिस्टिक पॉसिबिलिटी है, तब हम first conditional sentences use करते हैं। हमने zero conditional sentences और first conditional sentences को कवर किया है और मैं उम्मीद करता हूं कि ये दोनों conditional sentences आपने बहुत ही आसानी से समझ लिए हैं। तो चलिए आज सीखते हैं second conditional सेंटेंस के बारे में। स्क्रीन पर एक सेंटेंस है, if I won the lottery I would leave my job. एक लड़की कह रही है कि अगर मैंने लॉटरी जीती तो मैं अपना जॉब छोड़ दूंगी। मुझे एक बात बताइए, क्या उसने लॉटरी जीती है? अभी जीती है? नहीं जीती है। क्या उसने अपना जॉब छोड़ा है? नहीं छोड़ा है। तो वो क्या कर रही है? एक ख्याली पुलाव पका रही है, राइट? इसका मतलब वो इमेजिन कर रही है कि अगर ऐसा हुआ तो मैं ये करूंगी, पर हुआ नहीं है। क्लियर? यानी कि ये एक अनरियलिस्टिक सिचुएशन है, यानी कि उसकी होने की जो संभावना है वो सिर्फ जीरो टू फाइव परसेंट के आसपास ही है, हुआ नहीं है।
और जो रिजल्ट है उसका वो भी अनलाइकली है, मतलब हुआ नहीं है, इमेजिनरी है। तो जब भी आपको, जैसे मैं, जैसे मैंने कहा कि ख्याली पुलाव पकाना हो, तब आप यूज करोगे Second Conditional Sentences. बस इसे याद रखो, ख्याली पुलाव, Second Conditional Sentences. पर इन सेंटेंसेस को हम प्रेजेंट या फ्यूचर में यूज करते हैं, इस बात का भी आपको खास ध्यान रखना जरूरी है। तो Second Conditional Sentences हम तब यूज करते हैं जब हमें किसी अनरियलिस्टिक एक्शन या सिचुएशंस के बारे में बताना है जो प्रेजेंट या फ्यूचर में है, यानी कि जब हमें कोई चीज इमेजिनरी सोचनी है, ख्याली पुलाव पकाना है, तब हम यूज करेंगे Second Conditional. और ये सारी सिचुएशंस होती है काल्पनिक यानी कि इमेजिनरी। इन दो कंडीशंस को जब आपका सेंटेंस सेटिस्फाई करेगा वो है Second Conditional Sentence. इसमें कोई कॉम्प्लेक्स रूल नहीं है, समझने में बहुत ही आसान है। पर इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसे होगा ये समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये सारे सेंटेंसेस बनते हैं इफ के साथ, राइट? जितने भी सेंटेंसेस आप बनाते हैं conditional sentences, वो इफ के साथ बनाते हैं। तो इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर समझना बहुत जरूरी है क्योंकि वहीं पर मैक्सिमम गलतियां होती है। तो चलिए इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर समझते हैं, how to create. सबसे पहले आता है इफ, उसके बाद जो first part of the sentence है, इफ वाला जो पार्ट है, उसमें जो वर्ब आएगा वो पास्ट सिंपल में आएगा। If I won the lottery, यहां पे वन क्या है? पास्ट सिंपल का वर्ब है, विन वन। उसके बाद कॉमा बहुत जरूरी है। अगर आप सेंटेंस को इफ के साथ शुरू करोगे तो आपको फर्स्ट पार्ट के बाद कॉमा लगाना बहुत जरूरी है। और उसके बाद आएगा वुड, आप यूज कर सकते हो कुड, और जो वर्ब आएगा वो बेस फॉर्म में आएगा। जैसे यहां पर है वुड प्लस लीव। वो ये नहीं कहेगी if I won the lottery I would left my job, ये गलत होगा। जैसे हमने First Conditional Sentence में देखा था, हम इस स्ट्रक्चर को रिवर्स कर कर भी बोल सकते हैं। जैसे हम ये जो सेकंड पार्ट है इसको हम आगे लेके आ सकते हैं, आएगा I would leave my job if I won the lottery. Difference यही है कि यहां पर कॉमा नहीं आएगा। I hope this is clear. ये स्ट्रक्चर आपके समझ में आया, क्योंकि अगर आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आया, Second Conditional Sentences आपको समझ लीजिए आ गए। चलिए अभी इस स्ट्रक्चर के साथ हम कुछ सेंटेंसेस बनाते हैं। If I lived in a big city I would go out more often. कहने का क्या मतलब है कि अगर मैं बड़े शहर में रहता तो मैं बाहर घूमने अक्सर जाता, पर क्या मैं रह रहा हूं, क्या मैं घूमने जा रहा हूं? नहीं, इमेजिनरी सिचुएशन है, ख्याली पुलाव है। Next, if I lived in a big city I wouldn't need a car. अगर मैं एक बड़े शहर में रहता तो मुझे कार की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वहां पर ट्रेन की फ्रीक्वेंसी काफी होती, बसेस की फ्रीक्वेंसी काफी होती, तो मुझे उसकी जरूरत नहीं पड़ती।
I'd go out more often if I lived in a big city. हमने क्या किया है, इसी इन्हीं sentences को हमने सेकंड वाले स्ट्रक्चर के साथ लिखा है और हमने शुरू किया है वुड के साथ, I would. या इसको मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया है, यह है आइड। I would की जगह मैं कह रहा हूं I'd. I'd go out more often if I lived in a big city. मतलब वही है। I wouldn't need a car if I lived in a big city. Same structure मैंने चेंज किया है। If I lived in the city, I could use public transport. यहां पर हमने could use किया है। अगर मैं शहर में रहता तो मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज कर पाता, यानी कि जो ट्रेन्स है, मेट्रो है, बसेस है, मैं वो यूज करता। तो यहाँ पे हमने वुड की जगह could use किया है, मॉडल वर्ब could को यूज किया है। I could use public transport if I lived in the city. Sentence वही है, स्ट्रक्चर अलग है। ये मैंने एग्जाम्पल्स आपको इसलिए दिए है ताकि आप एक ही सेंटेंस को दो अलग-अलग स्ट्रक्चर के साथ कैसे यूज कर सकते हैं ये आप समझ सको, क्योंकि आपको जब बात करोगे तो एक वैरायटी ऑफ sentences के साथ बात करना आना जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी हम समझते हैं कुछ एक्सेप्शंस बी वर्ब के साथ। आप second conditional sentences में बी वर्ब को यूज कर सकते हैं। आई एम श्योर आपको पता है बी वर्ब्स क्या होते हैं, am is are was were, right. हमने स्ट्रक्चर देखा था second conditional sentence का, जो फर्स्ट स्ट्रक्चर है if plus past simple plus comma आएगा, would could plus base form of the verb, right. अब इसी स्ट्रक्चर को यूज करके हम एक सेंटेंस बनाते हैं। If I was rich I would spend more time travelling. यहाँ पे वॉज मैंने यूज किया है, राइट, क्योंकि ये बी वर्ब का पास्ट वर्ब है। पर यहां पर एक एक्सेप्शन है, हम second conditional sentences में वॉज यूज नहीं करते हैं, हम वॉज की जगह यूज करेंगे वर, वर। और ये एक एक्सेप्शन है, इस चीज को हमेशा याद रखना। अगर आप कहोगे कि if I was rich I would spend more time travelling, ये सेंटेंस गलत होगा, ये रॉन्ग होगा। ये एक एक्सेप्शन है। If I were rich I would spend more time travelling. अगर मैं अमीर होता तो मैं अपना ज्यादा से ज्यादा समय ट्रैवल करने में बिताता, अलग-अलग कंट्रीज घूमता। क्लियर? वॉज नहीं आएगा, आप हमेशा हमेशा वर यूज करेंगे। और हम वर किन सब्जेक्ट के साथ यूज करेंगे? आई, ही, शी और it. इन सब्जेक्ट के साथ हमेशा वर आएगा। क्लियर? चलिए एग्जांपल्स देखते हैं। If I were you I wouldn't do that. अगर मैं तुम होता तो मैं ये नहीं करता। If I were you and not was you.
If she were an engineer she could design an app. अगर वो एक इंजीनियर होती तो वो एक ऐप बना पाती, पर क्या वो इंजीनियर है? वो इंजीनियर नहीं है। यहां पर would plus not, wouldn't use हुआ है। Clear? He could run faster if he were young and not he was young. ये गलती अक्सर होती है। If he, he could run faster if he were young. वो बहुत तेज दौड़ पाता अगर वो जवान होता। I'd be amazed if he arrived on time. I'd be amazed if he arrived on time. अभी यहां पर हमने स्ट्रेट बी को यूज किया है, ठीक है, और आइड कॉन्ट्रैक्शन है I would का। इस सेंटेंस को सेकंड स्ट्रक्चर के साथ बनाया गया है, I'd and not I would. Generally spoken English में जब भी हमें फ्लुएंटली बात करना है तो हम कॉन्ट्रैक्शंस का यूज करते हैं। हम ये नहीं कहते I would, हम कहते हैं I'd, I'd, I D, I'd. Clear? अभी second conditional sentences का एक बहुत ही बढ़िया यूज है और वो है टू मेक पोलाइट रिक्वेस्ट। मैंने मेरे लेसन्स में, अ, जब मैंने मॉडल वर्ब्स किए थे मैंने बताया था कि could, would ये जनरली हम पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए यूज करते हैं, पर हम conditional sentences की मदद से भी पोलाइट रिक्वेस्ट बना सकते हैं। कैसे समझते हैं? Would you mind if I used your computer? Would you mind if I used your computer? Right? ये हमने सेंटेंस को सेकंड स्ट्रक्चर से बनाया है। Would it be okay if I sat here? क्या ठीक रहेगा अगर मैं यहां पर बैठूं? Would it be fine if I switched off the AC? Would it be fine if I switched off the AC? Would it bother you if I used your desk? क्या तुम्हें तकलीफ होगी अगर मैं तुम्हारा डेस्क यूज करूं? इन सारे sentences को हमने सेकंड स्ट्रक्चर की मदद से बनाया है और आप देख सकते हो कि जितने भी वर्ब्स है वो सिंपल पास्ट में है, राइट? तो इसका ध्यान रखना आपको बहुत जरूरी है। चलिए अब देखते हैं आपने इस लेसन को कितना अच्छे से समझा है। अब है क्विज टाइम। छह सवाल है और इन सवालों में आपको जो भी ब्लैंक्स है उसमें आपको इधर वुड, could, वर या पास्ट का सिंपल वर्ब, sentences को आपको ध्यान से पढ़ना है और उसमें क्या मिसिंग है वो आपको इसमें ऐड करना है। पहला हम सॉल्व करते हैं। What would you do if you didn't have to study? तुम्हें अगर नहीं पढ़ना होता तो तुम क्या करते? क्लियर? चलिए बाकी के जो है सेकंड टू सिक्स आप कमेंट्स में लिखकर मुझे बताइए। आप कैसे लिखोगे? नंबर टू, उसके आगे जो ब्लैंक है उसका बस वर्ड लिखिए, पूरा सेंटेंस लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आप लिखना चाहते हो तो बहुत अच्छी बात है, पर सेकंड, थर्ड ये है, फोर्थ ये है, फिफ्थ ये है, that's all.
आज हम सीखेंगे third conditional sentence. ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आपने third conditional sentences कैसे बनाते हैं ये समझ लिया और इसे अपनी कॉन्वर्सेशंस में यूज किया तो आप ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक एडवांस्ड लेवल English स्पीकर बन जाओगे। तो चलिए समझते हैं कि हम third conditional sentences को English में कैसे बनाते हैं। यहां पर कुछ इमेजेस है। यहां पर एक आदमी है जो ट्रेन की तरफ भाग रहा है, राइट? और ट्रेन क्या हुआ, ट्रेन प्लेटफॉर्म से निकल चुकी है और क्या किया उसने, ट्रेन मिस कर दी। फिर उसके बाद वो प्लेटफॉर्म पर बैठता है और कुछ सोचता है, राइट? वो सोच रहा है यहां पर बैठ के, अपने आप को इमेजिन कर रहा है कि मैं ट्रेन में बैठा हूं और you know phone पे या पेपर पढ़ पाता या अपना ये कर पाता वो कर पाता। वो सोच रहा है और वो क्या कहता है, if I had left earlier I would have caught the train. अगर मैं जल्दी निकलता तो मैं ट्रेन पकड़ पाता। सबसे पहले एक चीज समझना बहुत जरूरी है, ये दोनों सिचुएशंस पास्ट की है, हम पास्ट के बारे में बात कर रहे हैं। पर क्या वो जल्दी निकला? वो नहीं निकला। क्या वो ट्रेन पकड़ पाया? वो नहीं पकड़ पाया। यानी कि एक्शन और रिजल्ट ये दोनों पास्ट में है। हम third conditional sentences तब यूज करते हैं जब हमें पास्ट की कोई अनरियल सिचुएशन के बारे में बात करना हो, यानी कि कोई ऐसी बात जो हुई नहीं और उसका रिजल्ट भी अनरियल है, क्योंकि ऐसे नहीं हो पाया इसलिए उसका रिजल्ट भी नहीं आया, यानी कि ये नहीं हुआ तो ये भी नहीं हुआ। जब आपको ऐसे sentences बनाने हो तब हम यूज करेंगे third conditional sentence. I hope this is clear. हम third conditional sentences को हाइपोथेटिकल सिचुएशन में यूज करते हैं और वो भी पास्ट के हाइपोथेटिकल सिचुएशंस में। जैसे हमने देखा था कि second conditional sentences में हम प्रेजेंट के हाइपोथेटिकल सिचुएशंस के बारे में बात करते हैं या फ्यूचर के हाइपोथेटिकल सिचुएशंस के बारे में बात करते हैं, पर third conditional sentences में हम पास्ट के हाइपोथेटिकल सिचुएशंस के बारे में बात करते हैं। हाइपोथेटिकल सिचुएशंस मतलब इमेजिनरी सिचुएशंस, काल्पनिक सिचुएशंस। क्लियर? और third conditional sentences हम रिग्रेट यानी कि अफसोस जताने के लिए भी यूज करते हैं। तो ये दो सिचुएशंस में third conditional sentences use होते हैं। इमेजिनरी, ख्याली पुलाव जैसे हमने second conditional sentences में देखा था, और रिग्रेट यानी कि अफसोस व्यक्त करने के लिए भी हम third conditional sentences का यूज करते हैं। पर इसका स्ट्रक्चर कैसे बनेगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने इसका स्ट्रक्चर समझ लिया तो third conditional sentences आप बहुत ही आसानी से बना पाओगे।
सबसे पहले लगता है इफ, जैसे हमने पहले भी देखा है, बाकी सारे conditional sentences में हम इफ से शुरुआत कर सकते हैं, पर इसके बाद हम यूज करते हैं पास्ट परफेक्ट, यानी कि had plus the past participle. ये समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जनरली क्या होता है, जैसे हमने Second Conditional में देखा था कि हम पास्ट का वर्ब यूज करते हैं, पर third conditional में हम पास्ट परफेक्ट को यूज करते हैं, यानी कि had plus the past participle. उसके बाद आएगा कॉमा, राइट, ये कॉमा आ गया। उसके बाद वुड, कुड या माइट भी यूज कर सकते हैं, और उसके बाद आएगा हैव प्लस पास्ट पार्टिसिपल। इसमें काफी डिफरेंस है Second Conditional और third conditional में। और जैसे हमने Second Conditional में स्ट्रक्चर को रिवर्स किया था, यहाँ पर भी हम स्ट्रक्चर को रिवर्स करेंगे विदाउट कॉमा। सबसे पहले आएगा वुड, कुड, माइट, राइट, उसके बाद हैव प्लस पास्ट पार्टिसिपल, यहाँ का ये यहाँ आ गया। उसके बाद आता है इफ, कॉमा नहीं आएगा, और एंड में आएगा पास्ट परफेक्ट का sentence. I hope this is clear. इस स्ट्रक्चर को अपने दिमाग में आप बिठा लो। चलिए अब इस स्ट्रक्चर की मदद से हम कुछ एग्जाम्पल sentences बनाते हैं ताकि आपको इस स्ट्रक्चर को कैसे यूज करना है ये समझ में आए। If the alarm had gone off, I wouldn't have been late. क्या कर रहा है कोई इंसान? अफसोस जता रहा है। वो क्या कह रहा है? अगर अलार्म बज गया होता तो मैं लेट नहीं होता। वो लेट पहुँचा ऑफिस में। तो देखिए यहाँ पे if the alarm had gone off, ये क्या है? ये पास्ट परफेक्ट का सेंटेंस है, राइट। उसके बाद have plus part past participle और उसके पहले वुड आया है। इसे दूसरे स्ट्रक्चर की मदद से लिखते हैं, I wouldn't have been late if the alarm had gone off. अगर अलार्म बज जाता तो मैं लेट नहीं होता। चलिए कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं। They could have stayed here if they hadn't found a hotel. यहां पे हमने सेकेंड स्ट्रक्चर की मदद से इस सेंटेंस को बनाया है, right. Have stayed, have plus past participle और एंड में आया है हैडंट फाउंड, जो एक पास्ट परफेक्ट का सेंटेंस है। वो यहाँ रह सकते थे अगर उन्हें होटल नहीं मिलता, पर क्या रह रहे? नहीं रह रहे। एक काल्पनिक इमेजिनरी सिचुएशन है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, if you had told me about the meeting I would have come. अगर तुमने मुझे मीटिंग के बारे में बताया होता तो मैं जरूर आता। वो अफसोस जता रहा है, राइट, रिग्रेट जता रहा है। उसे पता नहीं था, पर अगर पता होता तो वो जरूर जाता, पर एक्चुअल में ये हुआ नहीं है, अनरियलिस्टिक है। I wouldn't have missed the meeting if you had told me about it. Same sentence है, अलग स्ट्रक्चर की मदद से लिखा हुआ है।
Would you have accepted the offer if we had reduced the price? क्या तुमने ये ऑफर लिया होता अगर हमने प्राइस कम की होती? राइट? पर उसने लिया नहीं है और प्राइस भी कम नहीं हुई है। Again it is a unreal situation. अभी आपको क्या करना है, दूसरे स्ट्रक्चर की मदद से, यानी सेंटेंस को इफ से शुरू करके उसे कमेंट्स में लिखकर मुझे बताना है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने third conditional sentences का स्ट्रक्चर अच्छे से समझा है और सेंटेंसेस कैसे बनाने हैं ये भी सीख लिया है। तो अब बारी है एक क्विज की। मैं जानना चाहता हूं कि आपने इस लेसन को कितना अच्छे से समझा है। पांच सवाल है और ब्रैकेट में वर्ब्स दिए हैं। आपको इन वर्ब्स के सही फॉर्म लिखने हैं। जैसे फॉर एग्जांपल पहला हम सॉल्व करते हैं, If my alarm had rung I would have woken up at my usual time. अगर मेरा अलार्म बजा होता तो मैं अपने सही समय पर, यानी कि जिस समय मैं उठता हूं, मैं उठ गया होता। तो मैंने क्या किया है, रिंग की जगह रंग यूज किया है जो पास्ट पार्टिसिपल है। तो आपको भी इन सारे वर्ब्स का पास्ट पार्टिसिपल बनाना है और सही सेंटेंस लिखना है कमेंट्स में। तो आप number two, number three, number four, number five, ऐसे आप पूरे सेंटेंसेस लिखोगे। तो आज के लेसन में बस इतना ही, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने सारे conditional sentences यानी कि zero conditionals, first, second, third conditional को कैसे बनाते हैं, इसका स्ट्रक्चर अच्छे से समझा है। अगर आपने पहले के लेसन्स नहीं देखे हैं तो यहां पर आई बटन पर क्लिक कीजिए और सारे conditional sentences को अच्छे से समझ लीजिए। मैं आपसे जल्द मिलूंगा इस सीरीज के एक और लेसन में, और वो है mixed conditional. Mixed conditionals हम जनरली सेकंड और third conditional sentences को मिलाकर बनाते हैं। Until then, keep learning, keep practicing English and take care. Bye.